Hello बच्चों, let's read the question. The question says a con a full length image of distant tall tower can definitely be seen by using option A concave mirror, option B conve a convex mirror, option C a plane mirror and option D both concave as well as plane mirror. ठीक है बच्चों, सो इस क्वेश्चन के अंदर हमें पूछा है कि अगर कोई हमारा डिस्टेंट टावर है और उसकी हमें फुल इमेज लेनी है, फुल इमेज मतलब जो इमेज की हाइट हो और जो ऑब्जेक्ट की हाइट हो वो दोनों हमारी क्या हो, इक्वल हो, तो उस कंडीशन के अंदर किस से मिल सकती है, कॉनकेव मिरर से, कॉन्वेक्स मिरर से या फिर plane mirror से। सो, इस क्वेश्चन को करने के लिए हम मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला लगाएंगे। सो मैग्निफिकेशन का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, height of image divided by height of object. अब हमें क्या लेनी है, फुल इमेज लेनी है, तो उस कंडीशन के अंदर जो m is equals to हमारा क्या हो जाएगा, वन के इक्वल हो जाएगा। और इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, height of image, height of image is equals to height of object, यानी हाइट ऑफ इमेज और हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हमारी क्या होनी चाहिए, इक्वल होनी चाहिए, तभी हमारा क्या होगा, फुल इमेज फॉर्मेशन होगा। अब देखो इस केस के अंदर हम दोनों यूज कर सकते हैं, कौन से कौन से, एक तो plane mirror और एक हम क्या कर सकते हैं, concave mirror यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो अब हम देखते हैं दोनों केसेस। सबसे पहले हम बात करते हैं concave mirror के लिए। सो यहाँ से अगर हम देखें, सो concave mirror, अब concave mirror का जो हमारा मैग्निफिकेशन हो सकता है इक्वल कब होगा, जब हमारा when, when object, when object, when object is, is placed, when object is placed at center, when object is placed at center of curvature. ठीक है बच्चों, जब हमारा ऑब्जेक्ट अगर सेंटर ऑफ कर्वेचर के ऊपर अगर हम रखेंगे तो उस कंडीशन के अंदर क्या होगा कि हमारी जो हाइट होगी, इमेज की हाइट और ऑब्जेक्ट की हाइट वो क्या रहेगी, इक्वल रहेगी, क्योंकि यू और वी दोनों की वैल्यू हमारी क्या हो जाएगी, इक्वल हो जाएगी। क्योंकि मैग्निफिकेशन के फॉर्मूले को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, minus v divided by U. तो यहाँ से हमारा क्या होगा कि उस कंडीशन के अंदर जो ऑब्जेक्ट का जो इमेज बनेगी वो क्या बनेगी, हमारी रियल बनेगी, रियल रियल बनेगी। तो उस कंडीशन के अंदर वो रियल इमेज हमारी क्या बनेगी, इन्वर्टेड बनेगी, रियल इन्वर्टेड।
and equal. तो उस कंडीशन के अंदर हमारी क्या हो जाएगी, फुल साइज इमेज बन जाएगी, क्योंकि वो ऑब्जेक्ट की हाइट के इक्वल इमेज बनेगी। तो फर्स्ट केस के अंदर कॉनकेव मिरर के अंदर ऐसा हो सकता है, और सेकंड केस क्या होगा, plane mirror, क्योंकि plane mirror के अंदर जो हमारी इमेज बनती है उसकी साइज हमारी क्या होती है, ऑब्जेक्ट की साइज के इक्वल होती है। सो plane mirror, अब plane mirror के अंदर हमारा जो मैग्निफिकेशन होगा वो ऑलवेज क्या होगा, पॉजिटिव का वन होगा, और उस कंडीशन के अंदर जो हमारी इमेज बनेगी वो क्या बन जाएगी, वर्चुअल इमेज हमारी क्या बनेगी, वर्चुअल इरेक्ट, वर्चुअल बन जाएगी। और जब वर्चुअल बनेगी तो वो हमारी क्या बनेगी, इरेक्ट यानी सीधी बनेगी, और उस कंडीशन के अंदर जो इमेज बनेगी वो हमारी क्या बनेगी, सेम साइज की, सेम साइज। तो हम कौन से कौन से मिरर यूज कर सकते हैं, एक तो plane mirror यूज कर सकते हैं, और concave mirror को जब हम यूज करेंगे तो वो हमारा जो ऑब्जेक्ट होना चाहिए वो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे होना चाहिए, तो उस कंडीशन के अंदर सेम साइज की हमें इमेज मिल जाएगी। So concave mirror option A भी हमारा करेक्ट है और plane mirror option C भी करेक्ट है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी के अंदर both concave as well as plane mirror given है। So option D is the correct answer of this question. Option D क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसके अंदर कॉनकेव और plane mirror दोनों गिवन है। और अब देखो बात करते हैं कि convex mirror क्यों नहीं हो सकता। तो convex mirror के अंदर जो साइज बनेगी वो हमारी क्या बनेगी, ऑलवेज डिमिनिश्ड बनेगी। ऑलवेज क्या बनेगा, जो ऑब्जेक्ट से जो साइज होगी इमेज की वो ऑलवेज क्या होगी, छोटी होगी। तो छोटी होगी तो डिमिनिश्ड साइज का बनेगा, तो कभी भी फुल साइज का हमें इमेज फॉर्मेशन नहीं हो सकता, इसलिए ऑप्शन बी इनकरेक्ट है और option D is the correct answer of this question. I hope you understood it well. Best of luck, thank you.